गाइस आप के ट्यूटोरियल्स और कैसे जो है हम हैं उसके ट्यूटोरियल्स हमने इससे पहले भी दो तीन इसमें वीडियोस बनाए हैं, होप सो आप लोगों ने उसको काफ़ी पसंद किया है। तो अब हम जो है नेक्स्ट हमारे पास आज का टॉपिक है वो है timer circuit using ladder simulator two mobile app. तो ये टाइमर को कंटिन्यूस सप्लाई की दो यहाँ पे पहला हमारा करेंगे। तो लैच अनलैच के लिए हम क्या करते हैं, जो आउटपुट हमारा लास्ट में है वो कॉलन ज़ीरो डॉट ज़ीरो, तो उस पर डबल क्लिक करते हैं, वो आपको एडिट करने को बोलेगा, एडिट पर आप जाओगे और यहाँ पे जो है लैच कर लेते हैं इसको। तो यहाँ पे चार ऑप्शन आपके पास हैं, तो यहाँ पे हम एल पे क्लिक कर लेते हैं, ठीक है। तो ये लैच हमारा हो जाएगा और इसके बाद कौन सी बिट हमने बाइनरी करनी है, तो हम बी पे आ जाते हैं और यहाँ पे हमारा और B colon zero dot zero, okay, और अपडेट। तो ये हमारा लैच हो गया, ठीक है। इसी तरीके से हम जो है एक और रंग ले लेते हैं और यहाँ पे अनलैच पे हम क्लिक करेंगे। आउटपुट पहले डिफाइन करना होता है यहाँ पे बाइनरी और बाइनरी का सेकेंडरी पार्ट, सेम बाइनरी आप करेंगे तो सेम बाइनरी भी हम सेम बाइनरी ही करनी चाहिए वैसे हमको। थोड़ा ये एक तो स्क्रीन थोड़ी छोटी है इसकी, तो आपको बहुत केयरफुली फील करना पड़ेगा। और ये ऐड हमारा हो गया, तो सेम बाइनरी हमारी लैच अनलैच हो जाएगी। एक आउटपुट हम ले लेते हैं और यहाँ पे हमारा जो इनपुट पार्ट हमारा वो दूसरा रहेगा, ठीक है। तो इनपुट जो है हम वन, तो जब आई ज़ीरो आप प्रेस करोगे तो आपका लैच हो जाएगा, जब I one press करोगे तो अनलैच हो जाएगा। तो ये तो हमने कंटिन्यूस सप्लाई का कॉन्सेप्ट बना दिया। अब हम आते हैं टाइमर सर्किट पे। तो यहाँ पे सेक्शन हमारा, अब एक देखो यहाँ पे वॉच जैसी बड़ी हुई है, तो आप उस पर क्लिक करिए, यहाँ पे टी ऑन पे क्लिक करिए और टी ऑन को प्रेस कर दीजिए, अपना भी टी ऑन जाएगा। तो पहले आपसे बोलता है कि आपका टी फाइल, तो टी फाइल देन की मीनिंग क्या है आपका, कि वो कौन सा टाइमर है। तो लेट्स से हमारा जीरो टाइमर, ओके। फिर प्रीसेट, प्रीसेट आप कितना टाइम आप देना चाहते हो, ten, twenty second, thirty second, forty second, fifty second, तो जितना भी है वो आप यहाँ फिल कर दो। टेन सेकेंड हम जैसे दे रहे हैं और ओके हो गया, ऐड हमने कर दिया। तो ये टाइमर हमारा हो गया टी ज़ीरो और टाइम बेस हमारा हो गया वन, प्रीसेट हमारा है टेन और एक्यूमुलेटर हमारा जीरो। तो बेसिक कॉन्सेप्ट। अब ये टाइमर के इनपुट में आपको क्या लगाना पड़ेगा, एक हमारा जो है वो बाइनरी वाला लगाना पड़ेगा। तो इनपुट ले लो एनओ और क्लिक किया आपने, यहाँ पे हम जो है बाइनरी सेट कर देते हैं। थोड़ा सा केयरफुली फिल करना पड़ेगा आपको, और उसके जो नंबर है मोबाइल में, अगर आप मोबाइल में प्रॉपर इसको यूज़ कर रहे हैं तो उसमें आपको जो है वो थोड़ा केयरफुली फिल करना पड़ेगा। नहीं तो हम क्या कर सकते हैं, अपने मोबाइल को अपने लैपटॉप से भी कनेक्ट कर सकते हैं, तो उसकी स्क्रीन वहाँ शेयर हो जाएगी, वहाँ पे आप माउस की हेल्प से भी कर सकते हो।
तो यहाँ पे हो गया आपका और ये हमारा टाइमर सर्किट कंप्लीट। अब इसके आउटपुट हम देखते हैं, तो आउटपुट हमारे पास तीन होते हैं बेसिकली, और आपका टी टी हो गया, ई एन हो गया और आपका डन हो गया। तो हम तीनों को क्लिक करें। ई एन क्या करता है, जीरो से लेकर के और इन्फिनिटी तक आउटपुट ऑन रखेगा। टी टी आपका एक ड्यूरेशन के लिए और डन आपका एक ड्यूरेशन के बाद। तो हम तीनों देखते हैं, पहले हम तीन आउटपुट ले लेते हैं। फर्स्ट आउटपुट और आउटपुट हमारा ज़ीरो, सेकेंड हम एक और ले लेते हैं और आउटपुट हमारा हो जाएगा वन, और थर्ड वन एक और लेते हैं तो हमारा हो जाएगा आपका टू। तो zero one two, zero one two ये हमने ले लिया, ठीक है। तो टोटल तीन आउटपुट हमारे पास हो गए। और इसी तरीके से हमारे आउटपुट हम देखते हैं, तो पहला वाला जो आउटपुट हम देखते हैं टाइमर्स का T T, okay add. Secondary जो है वो हम देखते हैं टाइमर्स का E N, okay add. और थर्ड वन हम देखते हैं आपका डन, फाइल टाइमर और पेस हमारा डन, ओके ऐड हो गया। तो अब जैसे हम इसको रन करेंगे तो क्या होगा कि जो टी टी हमारा है वो क्या करेगा, आउटपुट ज़ीरो को एक पर्टिकुलर ड्यूरेशन के लिए ऑन रखेगा, ज़ीरो से लेकर के टेन तक या वन से लेकर टेन। ई एन जो है वो ज़ीरो से लेकर इन्फिनिटी तक जब तक हम टाइमर ऑफ नहीं कर देते। और जो आउटपुट थर्ड हमारा है ओ टू, वो क्या करेगा, टेन सेकंड के बाद ऑन होगा। तो ये तीन कंडीशन हम यहाँ देखने जा रहे हैं। अब इसके बटन जो है अगर हम प्ले करते हैं, नॉमिनल टॉगल स्विच टाइप है, इसको अगर आप बनाना है इनपुट आउटपुट पहले पे क्लिक इनपुट करो, पुश बटन पे क्लिक कर दो, सेव कर दो, दूसरा फिर से सेलेक्ट करो, फिर से पुश बटन और सेव। तो ये तो हमारे आउटपुट दोनों सेव हो गए और दोनों पुश बटन हमने बना दिए, ठीक है। अब हम जाते हैं प्ले पे और स्टार्ट करते हैं। तो जैसे ही हमने प्रेस किया बटन और उसके बाद क्या हुआ, आपका आउटपुट फर्स्ट और सेकंड दोनों ऑन हो गए और काउंटिंग आपकी चल रही है सिक्स सेवन एट नाइन टेन। अब देखो इसमें क्या हुआ, फर्स्ट वाला आपका ऑफ हो गया और थर्ड वाला ऑन हो गया, सेकंड वाला अभी स्टिल ऑन ही है आपका, ठीक है। अब जैसे हम टाइमर का बटन प्रेस करेंगे, ऑफ वाला बटन प्रेस करेंगे, जिसको अनलैच बेसिकली हमने दिया हुआ है आपका B zero colon B B colon zero dot zero पे, तो वो इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है। स्टॉप करते हैं तो सारे स्टॉप हो गए, फिर से स्टार्ट करते हैं और स्टॉप करते हैं। तो इस तरीके से जो है आप टाइमर सर्किट जो बना के चेक कर सकते हो। Thank you for watching. Channel को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.